Linked lists. Linked list data storage का एक उपयोगी तरीका है, जिसे आसानी से सी में इंप्लीमेंट या लागू किया जा सकता है। लिंक्ड लिस्ट्स कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि single linked lists, double linked list तथा बाइनरी ट्रीज। प्रत्येक टाइप खास डाटा स्टोरेज टाइप्स के लिए उपयुक्त होती है। इन सभी लिस्ट्स में एक समानता है कि इनके डाटा आइटम्स के बीच के लिंक्स को उस सूचना या इंफॉर्मेशन से डिफाइन या परिभाषित किया गया है जो उन आइटमों में ही पॉइंटर के रूप में निहित होती हैं। यह स्पष्ट रूप से एरे से भिन्न या अलग होता है, जिसमें डाटा आइटमों के बीच के लिंक्स एरे के लेआउट या विन्यास तथा स्टोरेज के परिणाम होते हैं। एक सिंगली कनेक्टेड लिंक्ड लिस्ट का निर्माण। सिंगली कनेक्टेड लिंक्ड लिस्ट का निर्माण करते हुए एक नए नोड का निर्माण बहुत ही सरल होता है। नोड को स्टोर करने के लिए आवश्यक मेमोरी का एलोकेशन या आवंटन कर दिया जाता है और पॉइंटर्स को सेट कर दिया जाता है। Linked list basics. Linked list का प्रत्येक डाटा आइटम एक स्ट्रक्चर में निहित होता है। स्ट्रक्चर में डाटा एलिमेंट्स होते हैं जो स्टोर किए जाने वाले डाटा को बनाए रखने के लिए आवश्यक होते हैं। ये एक खास प्रोग्राम के आवश्यकताओं पर निर्भर करते हैं। इसके अतिरिक्त एक और डाटा एलिमेंट होता है, एक पॉइंटर। यह पॉइंटर लिंक्ड लिस्ट में लिंक्स का निर्माण करता है। यहाँ एक सरल उदाहरण दिया गया है। Basics of linked list, linked list की मूल बातें। यह कोड पर्सन नाम के एक स्ट्रक्चर को परिभाषित करता है। डाटा के लिए पर्सन में केवल 20 एलिमेंट वाले कैरेक्टर्स का एरे होता है। सामान्यतः ऐसे सरल डाटा के लिए लिंक्ड लिस्ट का उपयोग नहीं होता है, परंतु यह एक उदाहरण के रूप में है। पर्सन स्ट्रक्चर में टाइप पर्सन को इंगित करने के लिए एक पॉइंटर भी होता है। दूसरे शब्दों में अपने ही जैसे टाइप के अन्य स्ट्रक्चर के लिए एक पॉइंटर। इसका मतलब है कि पर्सन टाइप के प्रत्येक स्ट्रक्चर में सिर्फ एक डाटा खंड ही शामिल नहीं हो सकता, बल्कि किसी अन्य पर्सन टाइप स्ट्रक्चर के लिए पॉइंट भी कर सकता है। हेड पॉइंटर, इसकी पहचान एक खास पॉइंटर से की जाती है, स्ट्रक्चर से नहीं, जिसे हेड पॉइंटर कहते हैं। लिंक्ड लिस्ट में हेड पॉइंटर हमेशा पहले एलिमेंट को पॉइंट करता है। पहले एलिमेंट में दूसरे एलिमेंट के लिए एक पॉइंटर होता है, दूसरे एलिमेंट में तीसरे एलिमेंट के लिए एक पॉइंटर होता है और इसी क्रम में आगे तब तक चलता रहेगा जब तक एक ऐसा एलिमेंट न मिल जाए जिसका पॉइंटर नल हो।
यदि संपूर्ण लिस्ट खाली हो, यानी कि कोई भी लिंक न हो, तब हेड पॉइंटर को नल सेट कर देते हैं। नोट, एक लिंक्ड लिस्ट में हेड पॉइंटर पहले एलिमेंट का पॉइंटर होता है, अर्थात पहले एलिमेंट को पॉइंट करता हुआ पॉइंटर। कभी-कभी हेड पॉइंटर को प्रथम एलिमेंट पॉइंटर या टॉप पॉइंटर के रूप में भी जाना जाता है। सेल्फ रेफरेंशियल स्ट्रक्चर्स तथा लिंक्ड लिस्ट्स, हेड तथा टेल।